हार के कारणों पर बड़े खुले मन से चर्चा हुई हम से कहां कमिया रही मद्धे प्रदेश का मन जीतने में मद्धे प्रदेश की जनता का मन जीतने में इस पर भी बड़े खुले मन से आतम मन्थन भी हुआ विशलेशन भी हुआ और चर्चा भी हुई उन्होंने मद्यप्रदेश के सब नेताओं से चुनावका के नतीजे के बारे में तफसील से विशलेशन किया सब नेताओं ने प्रदेश कॉंग्रेसा द्यक्ष माननिय कमलनाज जी ने विपक्ष के हमारे पूरव नेता गोविन सिंग जी ने पूरव मुख्यमंत्री शिरी दिगविजे सिंग जी ने वर्किंग कमेटी के हमारे सदस्य कमलेशुर पटेल जी ने चुनाव समीती के हमारे सदस्य ओमकार मरकम जी ने सबी नेताओं ने पार्टी के सचिव गणों ने अपने अनुभव चुनाव को लेकर उनसे सांझा किये फार के कारणों पर बड़े खुले मन से चर्चा हुई हम से कहां कमिया रही मद्धे प्रदेश का मन जीतने में मद्धे प्रदेश की जनता का मन जीतने में इस पर भी बड़े खुले मन से आतम मन्थन भी हुआ विशलेशन भी हुआ और चर्चा भी हुई वो सारे बिंदू जो हम सब साथियों के मन में थे समेथ मेरे सोहार्दपूरण वातावरण में कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल जी के समक्ष रख दिये गए और उन्हें अधिक्रित किया गया कि अगली संग्थन और विधायक दल की कारवाही के लिए वो अपना मारक दर्शन हमें दें कॉंग्रेस अध्यक्ष जी ने सारी बाते बड़ी विस्तृत तरीके से सोहार्दपूरण वातावरण में सुनी राहुल जी ने सुनी कुछ सुझाव भी उन्होंने भविश्य को लेकर हमें दिये और आगे का निर्णे अब कॉंग्रेस अध्यक्ष माननी है कड़गे साब पर हमने छोड़ दिया कि वो हमें मारक दर्शन दें किस प्रकार से संग्थन की रचना हो संग्थन को आगे बढ़ाएं और हमने उन्हें अनुरोथ किया कि विधायक दल की बैठक के लिए भी परवेक्षक जल्दी से न्यूक्त कर दिया जाए ताकि वहां जाकर विधायक सातियों की राय लेकर विपक्ष का जो अगला नेता ते होना है वो भी हो और हम मद्यप्रदेश की जनता की सेवा में जुट जाएं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें